आज हम बनाएंगे vegetable rice यानी कि सब्जियों की पुलाव। तो इसके लिए हमें चाहिए कुछ इंग्रेडिएंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं। आ, हमें चाहिए तकरीबन ये डेढ़ पाव के करीब चावल हैं जो कि मैंने धोकर साफ़ करके और उसको साफ़ पानी में दो घंटे पहले भिगो दिया है। और हमें एक आलू चाहिए, उसको मैंने लंबा लंबा काट लिया और उसको पानी में रख लिया। ये फ्रोज़न, ये लहसुन अदरक है फ्रोज़न, ये मेरे पास है और इसको मैं पीस लूँगी। एक प्याज, एक टमाटर, एक पौनी प्याली यानी कि एक प्याली से कम मटर, एक कप ऑयल और हमारे पास ये एक कप गाजर। और मसालों में हमारे पास एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून कुटी मिर्च, आधा तेज़ पात का टुकड़ा, ये बड़ा था तो इसलिए मैंने आधा कर लिया। और खड़े मसालों में लौंग, तीन चार लौंग, काली मिर्च, दो सिनेमन स्टिक्स यानी दालचीनी के टुकड़े, एक टीस्पून ज़ीरा और ये है बादियान की फूल की पत्तियाँ। ये मैंने पूरा फूल नहीं लिया, इसकी दो या तीन पत्तियाँ मैंने ले ली हैं। तो अब हम शुरू करते हैं। आ, ये अब मैंने पैन चूल्हे पे चढ़ा दिया और ऑयल हमारा गर्म हो गया है। इसमें हम डालेंगे प्याज। ये प्याज थोड़ी सौते हो गई है। अब इसके अंदर अपने साबुत गरम मसाला जिसमें तेज़पात, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, ज़ीरा और बादियान की पत्तियां थी, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और हम ये इसके साथ ये प्याज अब हमारा तकरीबन सौते हो गया और इसके अंदर हमने जो साबुत गरम मसाला डाला था उसकी बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। तो इसको अभी हम मज़ीद थोड़ा सा और करेंगे ताकि ये लाइट गोल्डन हो जाए। और ऑयल हमने बहुत ज़्यादा नहीं रखा, सिर्फ हाफ कप ऑफ ऑयल है।
ये देखिए, अब ये लाइट लाइट गोल्डन सा स्टार्ट होने लगा है, प्याज लाइट गोल्डन होने लगा है। तो अब हम इस पॉइंट पर हम जो हमने अदरक लहसुन कूटा है मोटा मोटा वो हम ऐड कर देंगे। ये अदरक लहसुन हम का पेस्ट इसमें हमने ऐड किया है और अब हम अदरक लहसुन के साथ इसको भूनेंगे थोड़ा सा पानी डाल डाल के। अब ये लहसुन अदरक तकरीबन भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और कुटी मिर्च, नमक। कुटी मिर्च और नमक हम इसमें ऐड करेंगे और साथ हम डालेंगे थोड़ा सा इसमें पानी ताकि ये टमाटर थोड़े से नरम हो जाए। बस एक टेबलस्पून जितना हम पानी डालकर इसको टमाटर नरम करने के लिए एक मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। अब टमाटर थोड़े से नरम हो चुके हैं, इसको हम सिर्फ एक मिनट के लिए भूनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आलू, मटर और गाजर। अब हम वेजिटेबल्स डालकर इसको हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे।
ये अब वेजिटेबल में गलाने के लिए हम पानी डालेंगे। हमने इतना पानी डालना है कि इसमें ये हमारी सब्जियां भी गल जाएं और फिर हम इसमें चावल भी डाल के गला लेंगे। कम से कम इसमें दो से ढाई गिलास हमने पानी के डालने हैं और इसको हमने पंद्रह मिनट्स के लिए कवर कर देना, और जब तक हमारी सब्जियां ना गल जाएं, और मीडियम लो फ्लेम पे। हाँ जी, अब हम देखते हैं कि अब हमारी सब्जियां गली हैं या नहीं। छुरी के साथ देखते हैं, आराम से छुरी इसके अंदर चली गई है, ये देखें। और मटर, ये देखें, मटर भी बड़े आराम से गल गए हैं। अब हम आलू चेक करते हैं, ये देखें आलू भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे चावल। चावल जो हमने दो घंटे पहले भिगोए थे, अब हमने उसका पानी सारा निकाल लेना है और पानी निकाल के हमने चावल डाल देने हैं। अब हमने सारे चावल डाल दिए हैं और अब हम इसको मिक्स करेंगे। अब जितने चावल होते हैं उसका डबल पानी होता है और चावलों के ऊपर यानी कि इतना हमारे पास पानी होना चाहिए कि चावल उसमें डूब जाएं। और इस पॉइंट पर चावलों में आ, इसके पानी में नमक भी यानी कि तेज़ होना चाहिए। अब इसमें हमने इतना पानी डाला है कि चावल इसमें डूब गए हैं सारे। और अब हम इसको उबाल आने तक हम इसको पकाएंगे और ये इसी पानी में चावल पकेंगे और इसी पानी में हम चावल को दम दे देंगे। और अब मिलते हैं जब तक हमारा पानी खुश्क होता है और इसको मैं दम लगाती हूँ, उस वक्त उसके बाद हम मिलते हैं। अब हम इसको कवर कर देंगे और इसको मीडियम हाई फ्लेम पर हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। हाँ जी, ये देखें, ये अब सारा चावलों का पानी खुश्क हो गया है और अब हम इसमें चम्मच चलाते हैं। ये देखें बिल्कुल खुश्क हो गया।
ये देखिए चावल कितने नरम और खिले खिले बने हैं। अब हम मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ।